So hey guys, welcome welcome back to the channel. So finally guys, Jamia ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिस ड्रॉप कर दिया है एंड यस फाइनली हॉस्टल्स के फॉर्म आ गया है गाइस। एंड इस बारे में काफ़ी सारे मैसेजेस आ रहे थे मुझे भी, and I told you guys कि अगस्त के एंड तक फॉर्म्स आ जाने चाहिए and finally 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 forms out हो चुके हैं। But one thing guys, forms जो है हॉस्टल के बस girls के लिए निकले हैं। जो girls हॉस्टल्स है उनके ही फॉर्म अब तक निकले हैं, बॉयज़ का अब तक नहीं निकला है। बॉयज़ का कब तक निकल सकता है हम इसके बारे में बाद में बात करेंगे, और girls hostel के बारे में थोड़े से बात कर लेते हैं क्योंकि पिछले हॉस्टल के वीडियो में मैंने girls hostel के बारे में नहीं बताया था। लेकिन ये मान लो कि प्रोसेस ऑलमोस्ट सेम होता है, आपका बस सीट्स वगैरह में थोड़ा सा डिफरेंस है एंड कैंपस भी इनका थोड़ा सा अलग है, बॉयज़ की तरह साथ में नहीं है दोनों कैंपस ए कैंपस बी। एक कैंपस थोड़ा सा jamia से दूर है, एक जो है वो साउथ कैंपस के अंदर ही है। girls hostel में थोड़े से नियम कानून ज़्यादा है बॉयज़ के कंपैरिजन में, तो इसी बारे में बात करेंगे थोड़ा सा और नोटिस जो आया है उसके बारे में आज बात करेंगे। सो गाइस फाइनली आज 15 अगस्त को jamia ने जो है girls hostel का फॉर्म रिलीज कर दिया है। इसके लिए आपको पहले ऑनलाइन फॉर्म भरना पड़ेगा गाइस, और इसका जो वेबसाइट है ऑनलाइन अप्लाई करने का मैं नीचे दे दूंगा, नीचे आपको दिख रहा होगा, डिस्क्रिप्शन में भी होगा। जो साइट है वो है m j dot j m i dot a c dot in. My Jamia portal जो है वहाँ पे जाके ही आपको अप्लाई करना है। ऑनलाइन अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है वो है थर्टीथ ऑफ अगस्त। आप में से जिनको भी हॉस्टल की ज़रूरत है प्लीज़ थर्टी अगस्त से पहले ऑनलाइन सबमिट कर देना अपना फॉर्म। और ऑफलाइन जो है, ऑफलाइन भी आपको सबमिट करना पड़ेगा। ऑफलाइन आपको हार्ड कॉपी सबमिट करना पड़ेगा। जो ऑनलाइन आप सबमिट करेंगे उसका ही हार्ड कॉपी आपको ऑफलाइन भी सबमिट करना पड़ेगा। प्लस जो भी डॉक्यूमेंट्स है, जो भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स है वो सब भी आपको हार्ड कॉपी सबमिट करने पड़ेंगे with two hundred rupees. Hard copies जो है आपका सबमिट होगा प्रोवोस्ट ऑफिस में, बेगम हज़रत महल girls hostel के प्रोवोस्ट ऑफिस में सबमिट होगा। और इसका जो लास्ट डेट है वो थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त है। गाइस मैं बता दूँ, लास्ट टाइम बहुत ज़्यादा भीड़ हुआ था, लड़कियों का प्रोसेस हमने देखा था तो काफ़ी ज़्यादा एक भीड़ भाड़ वाला माहौल हो गया था उस टाइम। तो प्लीज़ जितना हो सके जल्दी कर दीजिएगा, ये सब फॉर्मेलिटीज़ पूरी कर लीजिएगा, वरना बाद में जाके बहुत चीज़ें हैं जो बाद में डॉक्यूमेंट्स वगैरह में कुछ कुछ दिक्कत आ सकती है। तो नो डाउट पहले ही करके रखेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा, लास्ट में आपको हड़बड़ी का सामना नहीं करना पड़ेगा। ऐसा तो मैं गारंटी नहीं दे सकता, लेकिन मे बी ये जो है डेट्स थोड़े से और एक्सटेंड हो सकते हैं। अगर ज़्यादा you know हौच पौच का माहौल रहा तो थोड़े से एक्सटेंड हो सकते हैं, लेकिन गारंटी नहीं है इस बात का। ओके, जितना टाइम दिया है उस टाइम में ही कंप्लीट करने का ट्राई कीजिए आप लोग। वैसे मैं नोटिस जो है यहाँ पे लगा दूंगा, आपको दिख रहा होगा, और प्लस डिस्क्रिप्शन में भी सारा आपको लिंक्स मिल जाएगा।
जो नोटिस है प्लस हॉस्टल के मैनुअल का भी लिंक हो मिल जाएगा आपको, आप वहाँ से जाके आराम से सारे डिटेल्स पढ़ सकते हैं। लेकिन मैं एक ब्रीफली आप सबको थोड़ा थोड़ा इस चीज़ के बारे में, girls hostel के बारे में इस वीडियो में थोड़ा सा बता रहा हूँ। तो जो देखिए girls hostel का जो सीन है वो ऑलमोस्ट boys hostel जैसा ही है, प्रोसीजर वगैरह सब ऑलमोस्ट सेम है। अगर आपने वो वाला वीडियो देखा होगा तो उस पर आपको बहुत क्लियर हो गया होगा, लेकिन थोड़ा सा इस वीडियो में बता देता हूँ कि girls hostel भी आपका दो कैंपस में बटा हुआ है। एक है कैंपस ए जिसमें आपका ऑलमोस्ट पांच हॉस्टल आते हैं, जिसमें से एक मेंटेनेंस में है, यहाँ पे भी एक हॉस्टल मेंटेनेंस में है। प्लस यहाँ पे girls hostel जो है मेनली थ्री सीटर्स के ही आते हैं। फोर सीटर रूम भी यहाँ पे मैनुअल में लिखा गया है, मे बी होगा, लेकिन मैंने जितना देखा है थ्री सीटर्स ही है। और कैंपस ए में जो हॉस्टल्स है उनमें पहला है अरुणा आसफ अली हॉस्टल जिसकी कैपेसिटी सिक्सटी टू सीट्स की है। देन आपका आता है बेगम अनीस किदवाई हॉस्टल टू फिफ्टी फाइव की कैपेसिटी के साथ आता है। फिर आता है बी अम्मा हॉस्टल थ्री एट्टी फाइव की कैपेसिटी है इसकी। बी अम्मा एनेक्सी है उसमें ट्वेंटी फोर की कैपेसिटी है। फिर आता है गेरदा फिलिप्स बॉन हॉस्टल जिस जो अंदर मेंटेनेंस चल रहा है फ़िलहाल तो। तो ये जो कैंपस ए है ये थोड़ा सा jamia के कैंपस के थोड़ा सा बाहर है, आपको ये तिकोना पार्क साइड में मिलेगा। एंड जो कैंपस बी है, कैंपस बी में दो बड़े बड़े हॉस्टल्स है और ये जो है साउथ कैंपस में अगर आपने देखा होगा लॉ फैकल्टी उसके ही थोड़ा सा आगे जाके है। तो यहाँ पे जो है यहाँ पे मेनली दो हॉस्टल्स है और पहला तो है आपका बेगम हज़रत महल girls hostel जिसकी कैपेसिटी 422 सीट्स की है। एंड नेक्स्ट आता है आपका जे एन के girls hostel जो कि सबसे बड़ा है jamia में हॉस्टल के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो इसमें 700 सीट्स की कैपेसिटी है। तो अगर मैं बात करूँ टोटल सीट्स की तो अराउंड 1842 या 48 की कैपेसिटी है। काउंट कर लेना गाइस, मैं थोड़ा सा रफली किया है। एडमिशन प्रोसेस तो दोनों का सेम है। बाकी अगर बात करूँ Eligibility की तो आप, आपको jamia का फुल टाइम रेगुलर स्टूडेंट होना पड़ेगा, इसलिए पहला जो Eligibility क्राइटेरिया है उसी पे आधारित है। एंड पार्ट टाइम वगैरह और इवनिंग कोर्स के इसके स्टूडेंट्स को अलाउड नहीं है jamia के हॉस्टल्स। सो और एक है कि आपका जो है क्वालिफाइंग एग्ज़ाम में 45% प्लस मार्क्स रहना पड़ेगा ही। रिजर्व सीट्स होते हैं, कुछ 50 रिजर्व सीट्स होते हैं आपका एनआरआई स्टूडेंट्स के लिए, प्लस और कुछ कुछ जो फिजिकली चैलेंज स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी होता है रिजर्व्ड। बाकी वही है, एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह आपको जाके पहले ऑनलाइन भरना है। एडमिशन का जो सीन है वही है कि आपको पहले ऑनलाइन जाके भरना है, फिर हार्ड कॉपीज़ वगैरह आपको ऑफलाइन सबमिट करनी है प्रोवोस्ट ऑफिस में। तो वही क्राइटेरिया की अगर बात करूँ तो boys hostel जैसा सेम ही है ऑलमोस्ट। जैसे मान लीजिए आपका जो मार्क्स है क्वालिफाइंग एग्ज़ाम में उस वो ऑलमोस्ट फोर्टी मार्क्स कैरी करता है ओवरऑल हंड्रेड में से।
तो अगर 75% से आप है आपका तो आपको 40 मार्क्स मिलेगा। अगर 65 टू 70 के अंदर है तो 25 मिलेगा। 55 से 65 के अंदर है तो आपको 15 मार्क्स मिलेंगे। 45 से 55 के अंदर है तो आपको 10 मार्क मिलेंगे। तो यही है कि जो लोग 75 से आप है उनको खासकर 40 मार्क्स मिल रहा है अच्छा खासा, तो उनके लिए एक बेनिफिट है। प्लस अगर मैं बात करूँ दूसरे क्राइटेरिया की तो आता है डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन, मतलब jamia से कितना डिस्टेंस पे है उनका घर। अगर आपका जो होम टाउन है वो 1200 किलोमीटर से ज़्यादा है तो आपको 10 पॉइंट्स मिलेंगे इसके। और अगर आप नॉर्थ ईस्ट, जे एंड के या अंडमान से बिलोंग करते हैं तो भी आपको 10 मार्क्स मिलेगा। बाकी जो इसके नीचे आता है, जो 1200 के नीचे जिनके भी आते हैं उनको मिलेगा 7 पॉइंट्स। तो ओवरऑल डिस्टेंस वाला जो है उसमें 10 मार्क्स होते हैं। इसके बाद अगर बात करूँ तो वो आता है सीनियरिटी इन यूनिवर्सिटी। स्कूल्स को एक्सक्लूड किया जाता है इसमें, तो सीनियरिटी का जो है 3 इयर्स एंड अबव का 10 मार्क्स है, 2 इयर्स वालों का 7 मार्क्स है और 1 ईयर का 5 मार्क्स है। तो कुल मिला के 10 मार्क्स मैक्स है इसमें भी। जो नेक्स्ट क्राइटेरिया आता है वो आपका आता है इकोनॉमिक स्टेटस। इकोनॉमिक स्टेटस में अगर आप मैं बात करूँ तो अगर आपका जो फैमिली का इनकम है वो अगर 5 लाख पर ईयर से कम है तो आपको मिलेंगे 5 पॉइंट्स। अगर आपका 5 लैक्स टू 8 लैक्स के अंदर आता है तो आपको मिलेंगे 3 पॉइंट्स। तो ओवरऑल ये जो क्राइटेरिया है वो 5 पॉइंट होल्ड करता है। फिर नेक्स्ट जो आता है वो आता है एनसीसी या एनएसएस। इसमें भी आपके सर्टिफिकेट वाइज मार्क्स अलॉट होते हैं। अगर आपका ए सर्टिफिकेट है या एनएसएस का 2 स्पेशल कैंप आपने ज्वाइन किया हो तो आपको 2 पॉइंट्स मिलेंगे। अगर आपने एनसीसी का सर्टिफिकेट बी पाया हुआ है तो आपको 3 पॉइंट्स मिलेंगे। उसी के साथ एनएसएस का नेशनल कैंप अगर ज्वाइन किया है तो इसमें भी इक्विवेलेंट 3 मार्क्स मिलेंगे आपको। प्लस एनसीसी अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है तो आपको मिलेंगे 5 पॉइंट्स। तो ये जो है एनसीसी या एनएसएस वालों के लिए एक फ़ायदा वाला चीज़ होता है हॉस्टल के क्राइटेरिया में। नेक्स्ट जो आता है आपका स्पोर्ट्स। स्पोर्ट्स में भी ऑलमोस्ट 5 पॉइंट्स है। यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेशन में आपको 2 points, university participation with position तो आपको 3 पॉइंट्स मिलेंगे। स्टेट रिप्रेजेंटेशन में आपको 4 पॉइंट्स मिलेंगे। स्टेट रिप्रेजेंटेशन विथ पोजीशन या नेशनल रिप्रेजेंटेशन में आपको मिलेंगे 5 पॉइंट्स। तो टोटल इसमें भी 5 पॉइंट्स है। एंड जो बाकी के 25 पॉइंट्स आते हैं वो आता है आपका इंटरव्यू में से। इंटरव्यू भी इतना you know बहुत जॉब प्रोफाइल टाइप नहीं होता, इनमें नॉर्मल से ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। काफ़ी लोग ने वीडियोस बनाए हुए हैं इस बारे में। अगर आप चाहते हैं तो इंटरव्यू के बारे में हम भी वीडियोस बना देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। काफ़ी लोग हैं जिनसे डिस्कस करके हम आपको बताएंगे कि क्या-क्या पूछा गया था। लेकिन यही है कि इंटरव्यू के बारे में ज़्यादा मत सोचो, इंटरव्यू में निकल जाएगा। नॉर्मल जैसे कि जो भी सवाल पूछेंगे आपको उसका सच सच जवाब देना है, आपको ढोंग या कुछ झूठ मूठ का जवाब नहीं देना। बस वही है कि सही जवाब दीजिएगा तो आपको ऑलमोस्ट अच्छे खासे मार्क्स मिल जाएंगे। तो इन सब चीज़ों पे ही आधारित जो है मेरिट लिस्ट आता है। जो ऑलमोस्ट अगर जैसे मान लीजिए 30 अगर लास्ट डेट है तो सितंबर सेकेंड वीक से ये लोग इंटरव्यू स्टार्ट कर सकते हैं। और अगर सितंबर सेकेंड वीक से इंटरव्यू स्टार्ट करेंगे तो ऑलमोस्ट सितंबर के थर्ड या लास्ट वीक तक चला जाएगा इंटरव्यू शेड्यूल। एंड उसकी के दस पंद्रह दिन बाद अलॉटमेंट लिस्ट आ जाएगी, जो भी सिलेक्ट होंगे उनका लिस्ट आ जाएगा। तो इस हिसाब से अक्टूबर आप मान के चल सकते हैं, अक्टूबर तक आपका अलॉटमेंट हो सकता है। बाकी बॉयज़ के लिए थोड़ा सा लेट होगा क्योंकि प्रोसेस इनका डिले से स्टार्ट होगा। तो यही हिसाब है गाइस। तो अगर मैं डॉक्यूमेंट्स की बात करूँ तो वोटर आईडी का कॉपी या राशन कार्ड या डोमिसाइल सर्टिफिकेट का कॉपी आपको सबमिट करना होगा as a proof of domicile. Plus यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो रेवेन्यू ऑफिसर है वहाँ उसका सर्टिफिकेट या हायर डिविजनल ऑफिसर का सर्टिफिकेट आपका जो इनकम वाला चीज़ है उसमें काम आएगा। तो ये सब है। और बेसिक जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो तो रहेंगे ही, मार्कशीट वगैरह, आधार कार्ड वगैरह, ये सब तो सही ही होंगे। तो आप देख लीजिए वहाँ पे वेबसाइट में जो जो डॉक्यूमेंट्स मेंशन होंगे उनके साथ ही आपको आगे बढ़ना है, वो सबमिट भी करना है, प्लस ऑफलाइन भी आपको हार्ड कॉपी सबमिट करना है उसका। एंड काफ़ी सारी चीज़ें लिखी हुई हैं इसमें, आप जाके देख सकते हैं, आप डाउनलोड करके एक बार पढ़ लीजिएगा, वही रिकमेंड करूँगा। बाकी मैं मेस के बारे में थोड़ा सा बता दूँ कि मेस का क्या चार्जेस रहता है। वैसे तो दोनों का सेम ही है, फोर्टी वन थाउजेंड के आसपास आपको पड़ेगा अगर फर्स्ट टाइम आप ले रहे हैं। बाकी जो है कुछ चीज़ें जैसे रिफंडेबल होती है उसका आपको बाद में मिल जाएगा पैसा जब आप वेकेट करेंगे तो। और रिन्यूअल के टाइम में जब आप दूसरे सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में पहुंचेंगे तब नो डाउट कुछ कुछ चीज़ें हैं जो उनके लिए आपको पे नहीं करने पड़ेगी। तो सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में जब आप रिन्यू कराएंगे तब उसके लिए आपको ऑलमोस्ट थर्टी एट थाउजेंड या थर्टी नाइन थाउजेंड के बीच में पे करना पड़ता है। वही है यहाँ पे लग जाएगा, आप देख लीजिएगा इस बारे में जो भी जिस हिसाब से फ़ीस है, जिस जिस किसी चीज़ का जैसे कुछ भी है। मेस का मैं चार्ज बता दूँ, मेस का जो है आपका twenty six hundred per month है, जो कि टेन मंथ्स के लिए काउंट होता है। Hostel allotment actually ten months के लिए है। अगर आपके एग्ज़ाम ज़्यादा चल रहे हैं तो नो डाउट वो एक्सटेंशन मिल जाता है, लेकिन एज़ पर रूल्स टेन मंथ्स के लिए होता है। अगर आपके एग्ज़ाम्स ख़त्म हो गए हैं, एग्ज़ाम्स ख़त्म हो गए तो आपको उस टाइम के लिए एक साल बाद आपको वेकेट रूम करना ही पड़ेगा रूम। फिर से अगर आपका नेक्स्ट ईयर स्टार्ट हो रहा है तब आप रिन्यूएबल का फॉर्म फिल करके फ़ीस पे करके आपको वही रूम अलॉट हो जाएगा। लेकिन अगर आप पास आउट कर गए हैं तो आपको रूम छोड़ना ही पड़ेगा उस टाइम तक। तो मैं कह रहा था कि मेस का जो फ़ीस है वो आपका टेन मंथ्स का जो है ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड पड़ जाता है ओवरऑल। तो वही सब मिला के एक्चुअली फोर्टी वन थाउजेंड पड़ता है, फोर्टी वन थाउजेंड समथिंग पड़ता है। एंड रिन्यूअल में भी आपको थर्टी एट थाउजेंड पड़ता है कि एक्स्ट्रा ट्वेल्व थाउजेंड समथिंग ही चार्ज होता है उसका। लास्ट में कुछ फैसिलिटीज़ जो है girls hostel की वो मैं बता देता हूँ यार। यहाँ पे लिखा है रीडिंग हॉल होता है एक्स्ट्रा से, अच्छा खासा रीडिंग हॉल होता है हॉस्टल में भी। फिर कॉमन रूम, टीवी हॉल होता है, फिर वाटर कूलर्स हर फ्लोर में ऑलमोस्ट अवेलेबल होते हैं जितना मुझे पता है। boys hostel में होता है, girls hostel में पर्सनली नहीं गया हूँ तो इतना नहीं पता। यहाँ पे जो लिखा है लंच पैक भी हो जाता है अगर आप रिक्वेस्ट करते हैं तो।
एंड कैंटीन्स वगैरह है कैंपस में, नो डाउट अच्छे खासे कैंटीन्स रहते हैं हॉस्टल्स में भी, गेस्ट रूम्स भी है। एंड लेडीज़ के लिए एक सिस्टर्स वगैरह या मदर वगैरह अगर आती हैं तो वहाँ पे गेस्ट रूम्स भी प्रोवाइड करते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है। सीसीटीवी कवरेज है पूरा। तो फीस वगैरह की बात करो तो वही था यार गाइस, लेकिन एक है कि मेस का फ़ीस जो है वो आप लोग दो इंस्टॉलमेंट भी दे सकते हैं। खाना भी मैं अगर बात करूँ तो सही है, अच्छा ही रहता है खाना। girls में भी मैंने जितना सुना है अच्छा ही है खाना, बस बॉयज़ का तो पता ही है, बॉयज़ का तो आपने काफ़ी सारे वीडियोस भी देखे होंगे और मैंने भी काफ़ी अच्छा तारीफ़ किया ही है अपने लास्ट जो, जो भी वीडियोस थे उसमें भी। एंड रैगिंग का अगर बात करो तो रैगिंग का पूरा आपका मना है <laughs> jamia में, jamia कैंपस हो, हॉस्टल्स हो, हर जगह रैगिंग इक्वल्स टू एक्सपल्सन लिखा हुआ है। तो रैगिंग में अगर आप पकड़े जाते हो तो डायरेक्ट आपको हॉस्टल का रूम है, हॉस्टल का सीट है, वो वेकेट करना पड़ेगा, इसका ध्यान रखिए। तो ज़्यादा टेंशन मत लीजिए, हॉस्टल में या jamia कैंपस में रैगिंग पूरा बंद है। इसी के साथ अगर मैं बात करूँ बॉयज़ हॉस्टल्स का कब फॉर्म आएगा, जैसे मान लीजिए कुछ कंस्ट्रक्शन के काम चल रहे हैं फ़िलहाल बॉयज़ हॉस्टल में और वो मेजर कंस्ट्रक्शन के काम चल रहे हैं, तो अगर मान लीजिए जैसे अल्लामा इकबाल हो गया तब तक रेनोवेट, तो बहुत ही एक प्लस पॉइंट रहेगा गाइस। जितने भी नए नए स्टूडेंट्स आएंगे जो बहुत दूर से आ रहे हैं, क्योंकि आसपास रहने का बहुत इश्यूज़ हो रहे हैं, तो उसके लिए उन लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। तो ऑलमोस्ट मे बी jamia इसीलिए के लिए वेट कर रही है कि आ जाए तो उसके बाद ही इनका भी प्रोसेस स्टार्ट करें। लेकिन मान लीजिए इन्हें कपल ऑफ वीक्स या अभी से कुछ दिन में ही आ जाना चाहिए। ये लोग इतना मतलब ज़्यादा डिफरेंट नहीं जाता सीन इन लोग का। लास्ट टाइम तो ऑलमोस्ट एक साथ ही आया था girls बॉयज़ का, इस बार may be because of renovation ये लोग थोड़ा सा डिले कर रहे हैं, लेकिन मेरे हिसाब से in a couple of weeks आ जाएगा। इनका और लेट करेंगे तो वैसे भी जो अलॉटमेंट में है उसमें ही देर हो जाएगा, तो in a couple of weeks अगस्त के महीने में ही आ जाएगा मेरे हिसाब से। देखिए वेट कीजिए, कुछ दिन बाद भी आ सकता है, हू नोज़। तो अगर जब आएगा मैं अपडेट दे दूंगा एज ए शॉर्ट या कुछ भी हो। जितने भी आप लोग हैं जो बाहर दूर दूर से आए हैं, मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ हॉस्टल के लिए अप्लाई कीजिए। जितने भी आपके मार्क्स हो रहे हैं नो डाउट, क्या पता हो जाए पॉसिबल, कुछ सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो लगा दीजिए, वरना बाहर में अगर रह रहे हैं तो आपको इश्यूज़ तो बहुत होंगे। हॉस्टल में बहुत ही मतलब सीमलेस एक्सपीरियंस होता है और एक अच्छा एक्सपीरियंस होता है नो डाउट, तो आप लोग उसका भी एंजॉय कर सकते हैं। बाहर में खाना पीने का काफ़ी इश्यूज़ होते हैं, बहुत लोग फेस करते हैं, मैंने भी काफ़ी फेस किया है। तो इसीलिए कहता हूँ कि हॉस्टल में अप्लाई करो, मिलना ना मिलना दूसरी बात है, अप्लाई कर दो तो मिलेगा, अगर मिलेगा तो बल्ले बल्ले है गाइस। तो this was all for the video guys.
I hope कि I have answered each and every query of yours. So thanks for watching the video guys. कुछ भी अगर चीज़ हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। If you found something valuable in this video तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। Really means a lot if you guys like my video. So thanks for watching the video guys. See you soon in another video. जय हिंद, जय असम।